हेलो फ्रेंड्स, मैं कुमकुम स्वागत करती हूँ आप सबका RuchiBhoj चैनल पर। घर की ताज़ी मलाई को इकट्ठा करके ghee kaise banate hai, वो भी घर का बना हुआ बिल्कुल प्योर घी, वो आज मैं आप लोग को बताऊंगी और उसके साथ टिप्स और ट्रिक्स क्या हैं इसके, ये भी बताऊंगी। सबसे पहले मैं आप लोग को ये बताती हूँ कि मैं मलाई इकट्ठा करती कैसे हूँ। हमने दूध गर्म करके फ्रिज में रात को रख दिया था। सुबह में इतनी मोटी मलाई जम गई, उसे मैं इस तरह से डब्बे में निकाल लेती हूँ। इस तरह से एक सप्ताह में ये मेरा पूरा डब्बा भर जाता है। यह मैंने अमूल गोल्ड मिल्क लिया है, आप कोई सा भी मिल्क ले सकते हैं। और जब डब्बा भर जाता है तो मैं इसमें रात को एक चम्मच दही डाल देती हूँ। सुबह में देखिए ये इस तरह का दिखने लगता है। ये अभी ठंड का मौसम चल रहा है तो इसमें हम ठंडा पानी नहीं डाल सकते हैं, नहीं तो मक्खन नहीं निकलेगा मलाई में से। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी को हम गर्म कर लेंगे, ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। अगर आप ज़्यादा गर्म पानी डाल देते हैं तो मैं आपको बताती हूँ कि थोड़ा सा ज़्यादा गर्म पानी डालने पर होता क्या है। देखिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा पा-, पानी गर्म डाल दिया था। ये मक्खन आपके हाथ में आ ही नहीं सकता है। आपको दिख रहा है कि इसमें मक्खन है ऊपर में, लेकिन आप अपने हाथों में इसे नहीं ले सकते हैं, यानी कि ये बटर मिल्क से अलग हो ही नहीं सकता है। तो मैंने आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख दिया था। अब ये देखिए मक्खन और बटर मिल्क बिल्कुल अलग हो गया है। ये हाथ में आराम से आ जा रहा है। इसमें से हम बटर मिल्क को इस तरह से निकाल कर इसे हम कढ़ाई में अलग कर लेंगे ताकि हम घी निकाल सकें। विस्कर का जो मक्खन लगा है उसको अलग करना बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए हम कढ़ाई के साथ ही उसे गर्म करेंगे। जितना मक्खन निकलता है हम उसे इस तरह से निकाल लेंगे। इस बटर मिल्क को आप कढ़ी में या फिर खट्टा ढोकला बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। कढ़ाई को मैं गैस पर अब चढ़ा दूंगी। अभी गैस के फ्लेम को मैंने हाई रखा है। देखिए धीरे धीरे गर्म हो रहा है कढ़ाई और मक्खन धीरे धीरे पिघल रहा है और विस्कर में जो लगा है मक्खन वो भी पिघलना स्टार्ट हो गया है। इस तरह से विस्कर से मक्खन को हम अलग कर लेंगे। और रोज़ नई रेसिपी सीखने के लिए आपको पता है ना क्या करना है। मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और जो बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस किया कीजिए ताकि आपको वीडियो की नई नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस तरह से देखिए विस्कर बिल्कुल साफ हो गया है मक्खन से। इसे मैं साइड में रख लूँगी। अब ये थोड़ा सा ये उबलेगा। जब ये थोड़ा सा उबलने लगेगा तो मैं गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो कर दूंगी। लो फ्लेम पर ये पककर घी अलग हो जाएगा। इसे हम बीच-बीच में इसी तरह से चलाते रहेंगे ताकि कढ़ाई में कुछ भी चिपके नहीं। कढ़ाई को धोने में भी आपको परेशानी बिल्कुल नहीं होगी।
इस तरह से लगभग 10 से 15 मिनट आपको लगेगा। कढ़ाई मेरी पतली है, लोहे की कढ़ाई का मैंने इस्तेमाल किया है। देखिए इस तरह से मैं बीच बीच में चला रही हूँ। है ना कितना सुंदर घी का कलर। ये आपको मार्केट में ऐसा घी मिल ही नहीं सकता है, इसलिए आप घर में बनाना स्टार्ट कर दीजिए। अभी थोड़ा सा और लगेगा। अब इस तरह से इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। देखिए इस तरह से। ठंड का मौसम है, इसीलिए गर्म है, तभी हम इसे छान लेंगे। छानने पर जो इसका वेस्ट मटेरियल है वो अलग हो जाएगा। है ना घर में घी बनाना बहुत ही आसान और प्योर भी। आप भी इस तरह से घी बनाइए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने कैसे बनाया था। ये घी लगभग 250 ग्राम होगा, तो सोचिए महीने में मैं कितना घी निकालती होंगी। आप इस घी को कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Thank you for watching.